उधारन साथ एक व्यक्ति की वर्तमान आयू उसके पुत्र की वर्तमान आयू के वर्ग के बराबर है यदि एक वर्ष पहले उस व्यक्ति की आयू उसके पुत्र की आयू की आठ गुनी थी तो दोनों की वर्तमान आयू ग्याद कीजिए हल माना की पुत्र की वर्तमान आयो आयो बराबर एक्स वर्ष तब व्यक्ति की वर्तमान आयो बराबर एक्स की गात दो वर्ष पहले पुत्र की आयो हम जान रहे हैं कि माना की पुत्र की वर्तमान आयो एक्स वर्ष है तो एक वर्ष पहले पुत्र की आयो एक्स रिण एक वर्ष होगी तथा एक वर्ष पहले व्यक्ति की की आयो एक्स की गात दो वर्ष है तो एक्स की गात दो रिण एक वर्ष एक वर्ष पहले व्यक्ति की आयो एक्स की गात दो रिण एक वर्ष होगी चूकि एक वर्ष पहले एक वर्ष पहले व्यक्ति की आयो पुत्र की आयो की आट गुना थी इसलिए व्यक्ति की आयो एक वर्ष पहले व्यक्ति की आयो एक वर्ष पहले बराबर आट गुना व्यक्ति की आयो अधीक थी उसके पुत्र से तो हम आट को गुना करेंगे पुत्र की आयो एक वर्ष पहले से या यहां कुष्टक खोलेंगे द्ययपक्ष में तो एक्स की घाद 2 रिण 8 एक्स और उसी तरह से रिण 8 का पक्षांतर करेंगे तो धन 8 धन 8 में रिण 1 एक बराबर धन 7 बराबर 0 हमें प्राप्त हुआ या 8 एक्स को हम 7 की गुणांक में लिखने के लिए हम इसे लिखेंगे एक्स की घाद 2 रिण 7 एक्स रिण एक्स धन 7 बराबर 0 या पहले दो पदों में से उभैनीश निकालेंगे एक्स तो एक्स रिण 7 हमें मिलेंगा और अंतिम दो पदों में से रिण 1 को उभैनीश निकालेंगे तो एक्स रिण 7 हमें प्राप्त होंगा बराबर 0 या दोनों हम निकालेंगे तो x-rin एक हमें प्राप्त होंगा बराबर 0 आगे देखते हैं हमने देखा x-rin 7 और x-rin 1 बराबर 0 हमें प्राप्त हुआ था या हम लिखेंगे x-rin 7 बराबर 0 या x-rin 1 बराबर 0 इन दोनों में कोई भी एक 0 नहीं हो सकता है रिड 7 का पक्षांतर करने पर x बराबर 7 या x बराबर रिड एक का पक्षांतर करने पर 1 x बराबर 1 के लिए पिता वा पिता वा पुत्र की आयू एक वर्ष है जो की संभाव नहीं है अतहा एक्स बराबर हम 7 लेने पर पुत्र की वर्तमान आयू एक्स बराबर 7 वर्ष एवं पिता की वर्तमान आयू एक्स की घात 2 बराबर एक्स की घात 2 बराबर 7 गुणा 7 बराबर 49 वर्ष इस तरह से हमने ग्याद किया कि पुत्र की वर्तमान आयू एक्स बराबर 7 वर्ष एवं पिता की वर्तमान आयू एक्स घात 2 बराबर 7 घात 2 बराबर 49 वर्ष यह इस उधारन का हल होगा